राज की ये काश्ठकला ओद्योगिक प्रशिक्षन संस्थान कट्रा प्रयाग राज की प्रस्तुती आज का प्रशिक्षनार्थियों द्वारा तैयार प्रोजेक्ट अंगल ग्राइंडर ग्रास कटम मशीन के डिजाइन आंड डिवेलपमेंट से संबंधित है। इस मशीन का उप्योध हर प्रकार के घास एवं जाडियों को काटने के लिए किया जा सकता है। प्रोजेक्ट टीम मेंबर्स कोच इस प्रकार है। अर्विन सिंग इंस्ट्रक्टर इंजीनियरिंग ड्राइंग, आलोक शर्मा इंस्ट्रक्टर फीटर, अमित कुमार इंस्ट्रक्टर डीमसी, फोर्में श्री सुरेश कुमार, फोर्में श्री संजय कुमार, एवं परमादर्निय प्रधानाचार्य महोदेश्री जीए इसमें लगे इंगल ग्राइंडर का आउट्ट पावर 400 वाट एवं नो लोड की कंडीशन में आर्पीम 11,000 है इसके द्वारा फोवर्ड और रिवस दोनों डाइरेक्शन में कटिल्ग की जा सकती है इसमें ब्लेट की हाइट को अज़स्ट किया जा सकता है जिसके द्वारा कटिल्ग के बाद 30 mm से 70 mm हाइट की ग्रास प्राप्त होती है इंगल ग्राइंडर की फ्लेक्सिबल असेंबली के कारण कटिल्ग के बाद इसे खोल कर दूसरे कार्य के लिए तुरंत उप्योग किया जा सकता है इसमें हैंडल को यूजर हाइट कमफर्ट के अनुसार सेट किया जा सकता है प्रोड़क्ट आउटर डाइमेंशन मशिन की लंबाए 1066 mm चोड़ाई 450 mm एवं उचाई 620 mm है इसमें प्लेट की हाइट को 30 mm से 70 mm तक सेट किया जा सकता है सेफटी को ध्यान रखते हुए ब्लेट के नीचे एक मैडल गार्ड लगाया गया है जो की कटिग के दौरान ब्लेट को जमीन से लड़ने नहीं देता है एंगल ग्राइंडर के प्रोटेक्शन को ध्यान रखते हुए इसका ग्राउंड से डिस्टेंस 610 mm रखा गया है हेंडल को यूजर कमफर्ट के अनुसार अज़स्ट किया जा सकता है मशिन का एक्स्प्लोड़ड व्यू कुछ इस प्रकार है Product Cat Design प्रोड़क्ट के Requirement एवं फीचर को ध्यान में रखते हुए इसके वरकिल्ड मेकैनिजम एवं स्वरूप को पहले Cat सोफ्ट वेयर की मदद से कम्प्यूटर पर डिजाइन किया गया है Product Proto Sample Complete Development एवं Painting के बाद Product का Proto Sample Image कुछ इस प्रकार है Product Working Demonstration Electrical Supply से Connect करने के बाद इस Product का Trial Field में लगी घास के काटने के लिए किया गया जहाँ यह Machine अपने Design एवं Feature के अनुसार Field में लगी घास को बहुत सुगमता से काटती है तो चलिए एक बार इसका Demonstration देखते हैं आटार के जुझते हैं झाल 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 झाल